हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज अगेन बात करेंगे एक नए स्टॉक के बारे में जिसको विजय केडिया ने अभी बाय किया है and around hundred crore rupees Vijay Kedia ने इस पर्टिकुलर स्टॉक में इन्वेस्ट किए हैं। तो ये स्टॉक कौन सा है एंड फंडामेंटली ये स्टॉक कैसा दिखता है, फ्यूचर में जाके इसके बिजनेस के सिनेरियोज क्या बन सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे, जिससे हम भी ये डिसीजन ले पाएँ क्या हमें इस स्टॉक में इन करंट लेवल्स पे इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। विजय केडिया एक एस इन्वेस्टर है, आपको पता ही होगा, काफ़ी ये स्मॉल कैटेगरी से स्मॉल कैप कंपनीज बाय करते हैं एंड उनके अंदर लॉन्ग टर्म तक होल्ड करते हैं एंड काफ़ी अच्छा पैसा इन्होंने मार्केट से बनाया है। वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें जिससे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास आएँ। एंड अगर आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं क्वार्टर रिजल्ट कौन कौन सी कंपनीज के 10 से 15 अक्टूबर के बीच में आने वाले हैं, ये इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी प्रोवाइड कर दी गई है। इसके अलावा कोई भी बल्क डील होती है मार्केट आवर्स के दौरान या प्रमोटर बाय करते हैं बल्क डील बल्क अमाउंट में अपने ही स्टॉक्स को, तो ऐसी इन्फॉर्मेशन को इस पर्टिकुलर चैनल में शेयर कर दिया जाता है। किसी भी प्रकार की इंट्राडे टिप्स इस पर्टिकुलर चैनल में आपको नहीं दी जाती है, तो आपका माइंडसेट वो है तो आप नहीं ज्वाइन करें, लेकिन आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको ज़रूर ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो विजय केडिया की अगर बात करें तो ये स्माइल प्रिंसिपल फॉलो करते हैं, जिसमें ये ऐसी कंपनी को पिक करते हैं। ये विजय केडिया का ही एक ट्वीट है जिसमें इन्होंने लिखा है small in size, medium in experience, size में काफ़ी स्मॉल हो कंपनी, जो एक्सपीरियंस है उसके अंदर लेकिन मीडियम हो वो, लार्ज इन एस्पिरेशंस, बढ़ने के एस्पिरेशंस के मामले में लार्ज हो, and extra large in market potential, जो मार्केट पोटेंशियल है उसके मामले में एक्स्ट्रा लार्ज हो। यही स्माइल की फुल फॉर्म है। एंड जो बुक है master class with super investors, ये इस बुक के अंदर भी इन्होंने इसी स्माइल प्रिंसिपल को समझाया है। वही ये है small in size, medium in experience, large in aspiration and extra large in market potential. इसके साथ साथ इन्होंने ये भी लिखा है कि I like management who practice one task ten thousand times rather than management who have done ten thousand things once. तो इन्होंने बोला है, जैसे कि ये ब्रूस ली की कहावत भी आपने सुनी होगी कि उन्होंने बोला था कि वो उनको ऐसे कंपटीटर से डर लगता है जिन्होंने एक ही किक की प्रैक्टिस हज़ारों टाइम की हो, ना कि ऐसा कंपटीटर जिसने जिसे हज़ारों टाइप की किक मारनी आती हो। तो वही सेम चीज़ यहाँ पे दिखती है एंड इनका जो फोकस है वो काफ़ी अच्छा दिखता है मार्केट में। अब अगर इस डील की बात करी जाए तो अतुल ऑटो के शेयर्स जो है विजय केडिया ने बाय किए हैं। जो बाय करने की जो प्राइस है अराउंड 198 रुपीज़ की प्राइस पे जो प्रेफरेंशियल शेयर है वो इन्होंने बाय किए हैं। अराउंड शेयर्स की बात करें तो 50 लाख शेयर इन्होंने बाय किए हैं, जिसकी वैल्यू आती है निन्यानवे पॉइंट नौ करोड़। एंड इसके अलावा around 10 lakh share and 6.56 lakh, around 16 lakh share और बाय किए गए हैं, वो प्रमोटर्स की तरफ से बाय किए गए हैं। तो ये आगे आने वाले टाइम में कंपनी जो है ईवी के फील्ड में काम करने वाली है। ये कंपनी ऑटो रिक्शा बनाती है, सीएनजी से रिलेटेड ऑटो ऑटो रिक्शा बनाती है, प्लस ऑटो पार्ट्स भी ये कंपनी बनाती है। लेकिन पिछले अराउंड दो सालों से कंपनी की जो सेल्स है वो भी काफ़ी पुअर रही है एंड साथ में कंपनी का जो प्रॉफिट है वो भी नेगेटिव में रहा है। इस वजह से कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल साइड में शिफ्ट होने के बारे में प्लान कर रही है। इस वजह से कंपनी को अपने बिजनेस को एक्सपांड करने में एंड अपने बिजनेस को इलेक्ट्रिक साइड में मूव करने के लिए पैसा जो चाहिए था, इस वजह से ये प्रेफरेंशियल स्टॉक जारी किए गए थे, उसको विजय केडिया ने बाई किए हैं। साथ में प्रमोटर्स ने भी अराउंड 15 करोड़ के स्टॉक्स बाई किए हैं। तो यहाँ से क्या इनका रहता है, करंटली कंपनी के क्या फंडामेंटल्स है उसके बारे में बात करेंगे एंड हमें इसके अकॉर्डिंग क्या डिसीजन लेना चाहिए उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले अगर रिटर्न की बात कर ली जाए तो लास्ट वन ईयर में अतुल ऑटो के स्टॉक ने नेगेटिव में 2.18% के रिटर्न दिए हैं, वो भी तब जब पिछले ये वीकेंड पे ये डील हुई है, वीकेंड में ये न्यूज़ आई थी, वहाँ से उसके बाद से दो दिन के अंदर अराउंड 27% की रैली इस स्टॉक ने दिखाई है, तब जाके ये नेगेटिव में 2% के हैं, नहीं तो यहाँ से और भी नेगेटिव में ये रिटर्न देखने को आपको मिलते। तो पिछले एक साल के अंदर इस स्टॉक ने कोई रिटर्न नहीं दिए है। मार्केट कैप की अगर बात करें तो ओनली 522 करोड़ का मार्केट कैप है, मीन्स कि ये कोई स्मॉल कैप से भी नहीं बिलोंग करती है, ये एक माइक्रो कैप बोल सकते हैं। जो भी कंपनी थाउजेंड करोड़ से नीचे की होती है उनको हम माइक्रो कैप में कंसिडर करते हैं। एंड 52 वीक हाई देखा जाए तो 268 का है एंड करंटली स्टॉक 238 पे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अब अगर आप देखें कि मैक्सिमम रिटर्न 2013 से अगर स्टॉक के रिटर्न देखे जाएं तो वो भी कुछ खास रिटर्न नहीं है, 157.30% के रिटर्न इस स्टॉक ने दिए हैं। 2015 में इस स्टॉक ने एक हाई लगाया था, वो अराउंड 700 रुपीज़ के आसपास था, एग्जैक्टली देखा जाए तो 689 रुपीज़ का वो हाई था। उसके बाद से ही स्टॉक अंडर परफॉर्म करता हुआ नजर आया है एंड पिछले अराउंड एक से डेढ़ साल के अंदर ये स्टॉक जो है एक ही रेंज के अंदर 200 के आसपास की रेंज जो है उसी के अंदर ट्रेड करता हुआ नजर आया है एंड जो डील है वो भी इसी रेंज में हुई है 198 रुपीज़ पे। अब अगर इसके कुछ फाइनेंशियल्स को देखा जाए तो मार्केट कैप ऑलरेडी हमने देख चुके हैं, करंट प्राइस 238 है, बुक वैल्यू 126 है, आरओसी नेगेटिव में है क्योंकि कंपनी कुछ अर्न ही नहीं कर रही है एंड ये आरओसी पिछले फोर क्वार्टर्स का होता है। पिछले फोर क्वार्टर्स में मतलब पिछला एक साल एंड एक साल के अंदर कंपनी ने कोई प्रॉफिट जनरेट नहीं किया है तो return on capital employed negative में आ रहा है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी नेगेटिव में है। डिविडेंड यील्ड देखा जाए तो कंपनी कोई भी टाइप का डिविडेंड पे नहीं करती है। डेट टू इक्विटी देखें तो 0.51 का है, अराउंड 156 करोड़ का कंपनी के ऊपर डेट भी है। वहीं अगर कैश देखा जाए तो ओनली 6 करोड़ का कैश कंपनी के पास अवेलेबल है। एंड सेल्स ग्रोथ की भी बात करी जाए पिछले तीन साल की तो वो नेगेटिव में 22% की दिखती है। स्टॉक का पी यहाँ नहीं लिखा गया है क्योंकि कोई अर्निंग ही नहीं है तो पी निकलने का कोई सवाल ही नहीं बनता है।
अब अगर कंपनी के रेवेन्यू की बात करें तो 2018 में कंपनी ने 569 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया, देन 2019 में 667 का, देन 625 का एंड 2020 के बाद से रेवेन्यू के अंदर काफ़ी गिरावट देखने को मिली है। 2021 में अराउंड 300 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था एंड 2022 में भी अराउंड 300 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया है, जो कि पिछले सालों के अकॉर्डिंग आधे से भी कम नज़र आता है। तो यही रीज़न है कि स्टॉक भी परफॉर्म नहीं कर पा रहा था। प्रॉफिट के अंदर आप देखेंगे तो 2018 में कंपनी प्रॉफिटेबल थी, नेट प्रॉफिट 47 करोड़ था, 2019 में 55 नेट प्रॉफिट था एंड 2020 के अंदर 53 का नेट प्रॉफिट था। उसके बाद से सेल्स भी कम हुई है एंड जो प्रॉफिट है वो भी नेगेटिव में, मींस 2021 में 8 करोड़ का नेगेटिव में प्रॉफिट है एंड 2022 में 24 करोड़ का लॉस है। तो इस टाइप से कंपनी के फंडामेंटल्स नज़र आते हैं। लेकिन कंपनी जो मूव दिखाना चाहती है इलेक्ट्रिक व्हीकल साइड में, ये मूव कंपनी का किस साइड रहता है वो तो आगे आने वाला टाइम ही बताएगा। लेकिन हम भी इसमें एक चीज़ ये कर सकते हैं कि अगर, क्योंकि जो विजय केडिया है वो ऐसे स्टॉक्स में किसी भी तरीके से इन्वेस्ट नहीं करते हैं जिसका फ्यूचर पोटेंशियल अच्छा नहीं हो मार्केट में, अगर उनकी एनालिसिस के अकॉर्डिंग हम अगर बाय करना चाहते हैं तो हम एक छोटा सा अमाउंट इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं अपना खुद का एनालिसिस करने के बाद एंड अपने financial advisor से एडवाइस लेने के बाद। ये वीडियो ओनली educational purpose से है। मैं इस स्टॉक में क्या करने वाला हूँ, मैं इसमें कुछ छोटा सा अमाउंट एक डालने वाला हूँ। अराउंड वो अमाउंट रहेगा अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास का अमाउंट मैं इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहूँगा एंड मैं अराउंड वन ईयर तक इसकी परफॉर्मेंस को मैं देखना चाहूँगा। अगर वहाँ से ये स्टॉक और अच्छा परफॉर्म करता है तो मैं इसकी ऊपर के लेवल पे एवरेजिंग करूँगा, जिसे आप पिरामिडिंग भी कहते हैं, तो मैं वो करना पसंद करूँगा रादर कि मैं इन्हीं लेवल्स पे इसी न्यूज़ के बेसिस पे इसमें कोई हैवी अमाउंट इन्वेस्ट करूँ। तो ऐसा मैं नहीं करने वाला हूँ। आप अपना डिसीजन सोच समझ के लें। एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो 52% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है एंड विजय केडिया सर की होल्डिंग इसमें पहले से भी थी 1.47 की एंड वो बढ़ के अब अराउंड 20% के आसपास हो जाएगी। एंड आप देखेंगे कि एफ I I का जो स्टेक है बिल्कुल नेग्लिजिबल स्टेक है एंड डी I I का भी 0.20 का स्टेक है। तो F I I and D I जैसे स्ट्रॉन्ग हैंड इस पर्टिकुलर स्टॉक में नहीं है। अगर आने वाले टाइम में वो भी इसमें आते हुए दिखे तो स्टॉक में ज, बहुत जल्दी तेज़ी पकड़ती हुई दिख सकती है। अब अगर इसके बिजनेस की बात करें इलेक्ट्रिक व्हीकल के, ये पर्टिकुलर ऑटो सेक्टर में काम करती है, मीन्स की ऑटो रिक्शा एंड टैक्सी वगैरह ये बनाती है जो ऑटो रिक्शा चलते हैं। तो ये पर्टिकुलर फील्ड में ये 1986 से काम कर रहे हैं, तो इनको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। अब इलेक्ट्रिकली ये इस पर्टिकुलर चीज़ को कैसे भुना पाते हैं ये हमें देखना होगा। इसी वजह से मैं कोई बड़ा डिसीजन करंट टाइम पे नहीं लेना चाहता हूँ। Thank you for watching this video and ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Again thank you for watching this video.